Dear students, आज हम formal letter के अंदरगर application for job का देन करेंगे. Application for job एक ऐसा letter है जब हम किसी service या नौकरी के लिए apply करते हैं तो हमें लिखना पड़ता है. राजस्तान Board of Secondary Education और CBSE के 12 में ये एक बहुत ही महतुर्पून किसन के रूप में पूछा जाता है और इसी परकार अन्जी state boards में भी ये पूछा जाता है. तो आईए सबसे पहले हम इसके format का दिन करें और उसके बाद एक किसन जो इसी से समधित होगा उसको हम solve करेंगे एक format के मादिन से. Format आप समझ ले तो बिलकुल आपके लिए पूरे में से पूरे नंबर लाना आसान हो जाएगा. तो आईए सबसे पहले हम application for job के format का दिन करें. सबसे पहले हम यहीं देखें. तो सबसे पहले आपको दो लाइन में आपको sender address यानि जो यह application लिख रहा है, यह letter लिख रहा है, उसका हमें address लिखना होता है, जो कि आपको question में मिलेगा. पर यहीं आपको question में नहीं मिलता है, तो आप दो लाइन में कोई भी एक address लिख सकते हैं. जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ, जैसे 32, गांदी नगर, और एक जगह का नाम जैसे मैं यहाँ लिख देता हूँ, जोद्पुर. तो यह दो लाइन का address, आपको sender address के रूप में लिखना है, इसके बाद आपको ddmmyyyy की date में आपको इसकी date लिखनी है, यानि दो अंको की date, इसके बाद alphabet में मैं मैंने का नाम, जिस मैंने में आप लेटर लिख रहे हैं, या exam हो, वो date आप लिख सकते हैं, और year. इसके बाद receiver address, again, आपको दो line में इसका address लिखना है, अब वो किसको लिख रहे हैं, एक school के लिख रहे हैं, तो वहाँ का address हो जाएगा, किसी अन्य firm या organization या company में लिख रहे हैं, तो उसका वो आपका address लिखना है, इसके बाद आपको लिखना है subject, अब subject में हम लिखेंगे application application for the post of, और जो भी post है, वो हम या लिखेंगे, यहाँ आजाएगा application for the post of, और जो भी post के लिए आप apply कर रहे हैं, चाहे teacher के लिए कर रहे हैं, चाहे lecturer के लिए कर रहे हैं, चाहे clerk के लिए कर रहे हैं, चाहे computer teacher के लिए कर रहे हैं, कोई भी job, जिसक से सम्मझेद वो आप यहां पर mention कर सकते हैं तो हम यहां लिख सकते हैं application मैं लिख देता हूँ application for the post of और उस post का नाम आपको आगे लिखना है इसके बाद dear sir या madam जिसे भी आप letter लिखे आगे sir है या madam है उससे समनित आप लिख सकते हैं इसके बाद यह एक ऐसी set line है जिसका अप उस्तेमाल आप लगबग परती इसी परकार के question के लिए कर सकते हैं जैसे सबसे पहले यहां आजाएगा आपका this is response to your advertisement यहां से आपको शुरुआद करनी चाहिए application for job कैसा भी हो किसी से भी समनित हो यह line आपको यार हो जाती है तो आप जैसा भी question है हम इनी line हों को कामल लेकर एक question इसके बाद solve करेंगे आप देखना this is response to your advertisement in newspaper यहां पर अब आपको क्या करना है newspaper का नाम लिखना है तो यहां पर क्या हो जाएगा this is response to your advertisement इन और newspaper यानि यहां पर आप newspaper का नाम लिख सकते हैं newspaper आप चाहे तो times of India रख सकते हैं hindustime times कर सकते हैं राज़स्तान पत्रिगा कर सकते हैं जो आपकी इच्छा है वो आप यहां पर उसका address या sorry newspaper का नाम लिख सकते हैं तो मैं जैसे मालोड times of India की बाद करो तो आपकी line क्या हो जाएगी this is response to your advertisement in the times of India dated अब कौन से date में यह advertisement आया है उस date को आप लिख सकते हैं जैदी आप उपर जैसे date लिख रहे हैं उसके एक या दो दिन या तीन दिन पहले की आप पर date mention कर सकते हैं for the post of अब यहां जो रिक्टिस्तान है यहां पर आपको क्या लिखनी है post जैसे teacher है lecturer है तो वो यहां लिख सकते हैं किसी hospital में आप apply कर रहे तो doctor या जो भी post है वो आप लिख सकते हैं किसी organization में आप किसी post के लिए apply कर रहे तो उस post का नाम या पर लिख सकते हैं उसके बाद आप लिखेंगे I am applying for the post of यानि यह advertisement इस post के लिए था और मैं इसी post के लिए apply कर रहा हूं यानि वालोग एक ही advertisement में दो तिम post है तो आप जिस post के लिए apply कर रहे हैं वो है यदि advertisement में एक ही post है तो दोनों में आपको उसी post का नाम लिखना है यहां पर आपको लिखेंगे यहां पर आपको लिखेंगे यहां पर आपको लिखेंगे अपनी qualification जैसे teacher के लिए यूजी पीजी प्लस बीएड तो यहां आप लिख सकते है आयम पॉस्ट ब्रेजुएट प्लस बीएड यदि आपकी किसी computer teacher की requirement है तो computer teacher से सब्सक्राइब आप चाहे तो BCA या NCA वैंशन कर सकते हैं तो यहां पर आपको लिखेंगे अपना एडिकेशन या qualification देर आपका experience यहां पर अगला sentence होगा वह होगा I have been working as a यानि मैं काम कर रहा हूं क्या काम कर रहा हूं तो यहां पर उस post का या पंद का डेजिक नेशन का नाम आपको लिखना है जैसे लेक्षर है तो आपका लिखेंगे I have been working as a teacher या lecturer या computer teacher या nurse या compounder जो nursing officer जो भी आप लिखा चाहिए जिस से समझेद क्यूशन है वो आप लिख सकते हैं for five year यह five year यहां पर सो कर रहा है experience तो according to question यहां पर आप change कर सकते हैं किसी में three year experience है किसी में यदि experience mention नहीं है या नहीं मागा गया है तो भी आप इसको लिख सकते हैं इसके बाद आप line लिखेंगे I am sending my CV CV का मतलब होता है curriculum vitae या bio data या resume तो I am sending my detailed CV for your kind consideration और मैं अपनी detailed CV या bio data है वो आपकी consideration के लिए भेज रहा हूँ फिर आप लिखेंगे Thanking you यहाँ लिख देना Thanking you yourself fully और फिर sender's name और signature यानि आपको यहाँ पर जो send कर रहा है इस letter को जो लिख रहा है उसका आपको केवल यहाँ पर नाम लिखना है इतना काम करने के बाद आपको एक by data यानि CV curriculum vitae आपको लिखनी है तो इस format में अब आप curriculum vitae लिखेंगे ताकि यहाँ पर आप अच्छे अंग प्राप्त कर सके अब curriculum vitae में आप क्या लिखेंगे सबसे पहले name यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे नाम लिखने के बाद father name, mother name यहाँ पर यह लिखेंगे इसके बाद data bird आप data bird लिखेंगे तो data bird आप कोई भी एक काल्पनिक लिख सकते हैं अब इसको निकालने का idea में बता दूँ जैसे आप मानलो किसी teacher के लिए apply कर रहे हैं और उसमें 5 साल का experience ही है तो आपको थोड़ी सी calculation करनी पड़ेगी यदि आपने थोड़ी सी calculation नहीं कर पाए गरवड़ कर पाए जैसे मानलो यह चल रहा है 2023 और आप teacher के लिए apply कर रहे हैं आप अपने मन से कोई भी जैसे 2000 अपनी data of birth लिख देते हो यह data of birth हो जाती है यह यहाँ पर आप apply भी कर रहे है teacher के रूप मेर आपक चार-पांच साल का experience है तो यहाँ पर यह calculation रगड़ हो जाएगी कैसे कि जैसे मानलो 12 तक उसने पढ़ाई की लगब 12 साल उसको लगे इसके बाद 3 साल की graduate इसके बाद मानलो post graduation किया होगा तो दो साल उसको लगे होंगे एक या दो साल की graduate पहले एक साल की होती थी फिर दो साल की होने लगी मानलो एक साल की graduate भी हम माने उसका एक वर्स फिर पांच वर्स का experience यदि हम इसको भी total करें तो आप देखे 12 और 3 15 16 17 18 18 18 और 15 23 तो यही होग तो कम से कम चार हम मानले तो 27 यानि यह मानके चले कि इतने पढ़ाई और अनुभू के बाद वो वेक्ती लगग लगग 27 28 वर्स का होगा तो यहाँ पर आप जो भी करंटी रहे उसमें से 27 या 28 वर्स आप माइनस कर ले और फिर वो date of birth यहाँ पर लिखे 23 के हम बात करें तो यदि हम 1995 की date of birth डाले या 1996 की date of birth डाले तो यह हमारे लिए suitable होगी यह थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है इसके बाद आपको qualification में आपको ध्यान रखना है सबसे पहले main man 10 12 इसके बाद जो भी अनियर इसके अलावा भी आप चाहो तो यदि आपके पास extra qualification है तो उसका आप नीचे box बना सकते है तो जो भी class या जो course है उसका आप यहाँ पर नाम लिखेंगे इसके बाद किस किस year में आपने उस exam को पास किया है वो year लिखेंगे और division कैसा है first है या second है या third है या जो भी है वो आप इसमें लिखेंगे इसके बाद अब आप के नीचे experience experience जो भी मांगा गया है जो आप लिखना चाहे या five years लिखावा है three years हो सकता है two years हो सकता है या zero यानि no experience भी हो सकता है वो भी आप लिख सकते है इसके बाद hobby hobby में भी आप traveling, reading novels, books, gardening तो यह चाहे आप इसमें लिख सकते है और फिर उसका address यानि जो address हमने सबसे प इस परकार से यदि आप इस cv या bio data को पूरा करते हैं और जब यह पूरा हो जाए तो आपका letter आपका त्यार हो जाएगा तो यहाँ पर हमने application for job के format का देल किया अब आप देखे एक essay question को हम solve करते हैं जो cvc में आया हुआ है application for job के लिए है और विल्कुल आप इसको आप अराम से समझें किसके लिए apply करना है और क्या कहा है और क्या मांगा है सबसे पहले हम देखें तो सबसे पहली एक question है जैसे यह advertisement है जो किसी newspaper माया है now given public school requires senior computer teacher यानि आप देखे main main चीज क्या है वो आप find out कर ले आपको idea लग जाएगा तो आपको later किसको लिखना है now given public school या उसके director या principal को जो आगे दे रखा होगा अब किसकी requirement है senior computer teacher यानि senior computer teacher की आप सकता है उस post के लिए eligibility requirement क्या है post graduate in computer science जिसकों बोलते हैं M.C.A. Master of Computer Application तो computer science में क्या degree नहीं की है busy post graduation with minimum five years worth experience और कम से कम पाच इससे अधी चलेगा कम से कम पाच वर्स का अनवोग होना चाहिए as a computer teacher mention additional skills यदि और भी किसी परकार की skills आपको आती है या आपसे समने थे तो वह आप mention कर सकते है as a computer teacher उसके अलावा क्या-क्या आपका interest है क्या-क्या आपने achieve किया है उसका भी आप चाहिए तो mention कर सकते है contact है आपका principal now given public school जगह नहीं दे रखी है लेकिन school का नाम दे रखा है और किसको लिखना है principal को तो यहां आप देखे तो जिसको letter लिखना है वो तो हो गया आपका principal post है वो हो गई आपकी senior computer teacher अब नीचे question दिया गया you are Samira और Samir यानि आप Samira या Samir है तो girls है वो Samira ले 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 और boys है वो Samir write a letter to application for the job अब यहां देखे आप letter लिखना है किस रूप में application for the above bench and post in 120 to 150 words यानि करीब करीब 120 से 150 words include a detail bio data और इसी letter के साथ आपको क्या लिखना है bio data भी तो बिल्कुल easy यदि आपको अभी मैंने जो format बताया उसके according चलेंगे तो यह question अराम से 120 और 150 words में लिखा जाएगा इसी परकार की आपको एक बार उस format को डंग से पढ़ना है याद करना है और फिर इससे समुझदे चाहे कैसा बिलेटरो आप उसको आसानी से कर आया है कि किस प्रकार से यह application for job इस question के लिए लिखा जाएगा उसको हम पढ़ते हैं देखते हैं यह आगे आपका application for job अब आप देखें according to format और according to question यदि आपको question नहीं लिखा है तो वापस वीडियो को पीछे करके आप question लिख ले और नहीं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के इस वीडियो के description में भी आपको question मिल जाएगा अब आप देखें तो सबसे पहले हम address लिख ले तो address उस question में नहीं दिया गया था तो नहीं दिया गया है तो हम अपने मन से यहाँ पर लिख सकते है 27 गांधी नगर जैपुल यह हमने दो लाइन में सวारे को लिख लिया है कृशं में नहीं दिया गया है इसलिए हमने अपने मन से लिखा है question में यह दे address होता सेंडर address होता तो हम लिखते हैं उसके बाद आज की डेट जैसे 29, 2023 यह हमने लिख ली इसके बाद आप देखें दो लाइन में किसको लिखना है प्रिंसिपल नव जीवन पॉपलिक स्कूल और जगह का नाम नहीं है तो हम यहां पर जगह लिख सकते हैं जैपुर एक आप जो चाहे वो लिख सकते हैं इसके बाद सब्जेक्ट अब आप सब्जेक्ट देखें एप्लिकेशन फोर दे पॉस्ट आप सीनियर कंप्यूटर टीचर बास तो लाइन सेंग गहेगी एप्लिकेशन फोर दे पॉस्ट आप सीनियर कंप्यूटर टीचर यहां पर आप जो अलग की जिसी परकार रहा प्य क्या चांज किया , एक newspaper का नाम लिखा, रालांकि question में नहीं दिया वा था, लेकिन हमें यह पर अपने में से लिखणाया है आप जो चाह ए Times of India लिखना चाहू दे लिखना चाहू या अन्य अग्वार का नाम आप चाहे तो लिख सकते हैं तो इस इस response to your advertisement in the Times of India यहाँ डेटे जो डेट यहाँ हम लिख रहे हैं उसके दो चार दिन पहले कि आपको डेट लिखनी है डेटे 26 नावंबर टुठाव चाहँ चाहँ है 23 for the post of senior computer teacher यहाँ देखे आप यदि हम फर्मेर के एकोटिंग चले तो यह हमने यहाँ पे लिख लिया I am applying for the post of senior computer teacher और मैं किस के लिए अपलाई कर रहा हूँ senior computer teacher की post के लिए I am अब यहाँ पर आपको qualification लिखनी है जो मैंने लिखनी है I am mca mca मतलब आप master of computer application degree holder है यानि इसकी आपको आपके पास degree है I have been working as a senior computer teacher for five years और मैं पांच वर्स के रूप में या छे वर्स के रूप में एक computer teacher के रूप में काम कर रहा हूँ आप चाहे तो किस school में काम कर रहे हैं उस school का नाम भी आप mention कर सकते हैं कि I have been working as a senior computer teacher in bright moon public school जैपूर किसी भी अन्य इसकूल का नाम आप लिखकर for five years लिख सकते हैं अब इसके लिखने के बाद आप लिखेंगे I am sending my detailed CV for your kind consideration यानि मेरी CV है या bio data है वो आपके consideration के लिए भेज रहा हो और फिर यहां पर आप लिखेंगे थैंकिंग यू यूर्स फैथफुली और समीर क्लिफ बहुत इजी है उसी format को हमने follow किया है जो इससे पहले हमने पढ़ाए बस आपको तो जाँ जाँ ब्लैंक लग रहे हैं उसके according उसकी post उसकी qualification आपको लिखनी है उस designation लिखना है और फिर आपको cd by data में आजाना है अब by data में आप देखें तो बिल्कुल फिलप है किसी भी परकार की कोई समस्या नहीं है यदि आपने एक या दो बार format का अध्यन कर लिया format का अध्यन कर लिया इसका मतलब यह पूरे में से पूरे नमर आने के चांसे अब detail cv यानि curriculum बिटे आम जिसको cv बोल रहते हैं इसकी यह full form है curriculum बिटे यानि पूरा आपका detail bio data सबसे पहले name तो हमने लिख दिया हमने एक date लिख भी है birthday 25th July 1996 इसके बाद qualification क्या क्या qualification है तो यहाँ देखें आप 10th 2010 12th 2012 BCA 2015 MCA 2017 और division सभी का first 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 division clear of which is अब इसके बाद experience तो five years change रह सकते हो six years seven years जो भी है फिर हो भी यहाँ मैंने लिख दी gardening जो चाहिए आप लिख सकते हो examiner को उससे कोई फरक नहीं कड़ेगा then address जो हमने पहले address लिखा था 27 गांधी नगर जैपूर तो dear students इस प्रकार से यह आप application for job letter क्या format का जिन कर लगते हैं किसी भी परकार के question का हम यदी अदियन करें और उसको application for job में convert करें तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा और जब आप पूरे letter को और इस curriculum विटे को जब आप देखोगे तो बिल्कुल जो हमने mention किया था 122-150 words limit उसी के according यह letter लिखा गया है तो dear students बहुत ही easy और पूरे में से पूरे अंक marks लाने का यह ग्रामबान इलाजे इस वीडियो कैसा लगा पसंद आए तो लाइक करें शेर करें और यह जी चैनल पर नए है तो जरूर सब्सक्राइब करें थैंक यू